नमस्कार किसान भाइयों, आज मैं आपके पास जो ट्रैक्टर लेकर आया हूँ ये जापान से इंपोर्ट किया जाता है, जो कि है yanmar वाई एम सीरीज़ का चार अड़तालीस। इस ट्रैक्टर के बारे में मैं आपको संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं, साथ ही ये भी बताने वाला हूं कि ऐसी क्या खासियत इस ट्रैक्टर में आपको देखने को मिलेगी जो मार्केट में आने वाले ट्रैक्टर में आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता। जैसे कि इसमें बिना क्लच दबाए आप गियर आगे पीछे कर सकते हैं ट्रैक्टर को, मतलब बिना क्लच दबाए आप गियर लगा सकते हैं। साथ ही इसके अलावा इसमें पहली बार पीटीओ में आपको स्विच देखने को मिलता है, पीटीओ के लिए कोई लीवर इसमें नहीं दिया गया है। बहुत सारे चीज़ इसमें इलेक्ट्रॉनिक आपको देखने को मिलता है जो कि ट्रैक्टर इंडस्ट्री में पहली बार दिया गया है। मैं धीरज कुमार, आप देख रहे हैं INDIA MOTOR CAR। पहले की इसका लुक आप देखिए किसान भाइयों, ऐसा लुक ट्रैक्टर इंडस्ट्री में आपको विदेशों में देखने को मिलता है, जो कि हमारे भारत में भी yanmar आप किसानों के लिए लेकर आया हुआ है। ये किसान भाइयों फोर व्हील ड्राइव के साथ आता है और इसकी खासियत मैं आपको दिखा दूं। सबसे पहले आप देखिए इसका जो फोर व्हील का जो शाफ्ट है वो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। किसान भाई इसका जो फोर व्हील का शाफ्ट अगर आप देख रहे हैं, ये शाफ्ट पूरा अंदर की ओर है, यानी कि अगर ये आयल चेम्बर आप देख रहे हैं तो ये आयल चेम्बर से अंदर की ओर है शाफ्ट, जिससे बहुत सारे ट्रैक्टर कंपनी में क्या होता है कि शाफ्ट नीचे होने से वो शाफ्ट डैमेज हो जाता है, लेकिन ये चेम्बर अंदर की होने की वजह से आपको शाफ्ट बिल्कुल भी फोर व्हील का डैमेज नहीं होने वाला। इसके अलावा किसान भाइयों इसका जो बोनट का जो डिजाइन है वो आपको एरोडायनेमिक, मतलब कि एक जहाज की तरह लुक आपको ये देने वाला है। चार प्रोजेक्टर हेडलाइट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं किसान भाइयों, जिसकी विजिबिलिटी रात में बहुत ही शानदार आपको देखने को मिलने वाली है। इसका बोनट में ऊपर करके दिखाता हूँ किसान भाइयों, तो देख सकते हैं यहाँ पे एक लीवर दिया हुआ है, जैसे आप इसे नीचे करते हैं तो ये ओपन हो जाएगा। और इसका आप देखिए जो हुड है किसान भाइयों इतना ऊपर ये जाता है, इसका जो बोनट है किसान भाइयों काफ़ी ऊपर के ऊपर ओपन होता है। और इसमें आपको दो हाइड्रोलिक स्टड देखने को मिल जाते हैं जो इस बोनट को काफ़ी ऊपर ओपन करता है, जिसकी वजह से आपको इंजन पे काफ़ी स्पेस आपको देखने को मिल जाता है। और इसका इंजन भी ना आपको डिफरेंट टाइप का देखने को मिलेगा, जो कि yanmar का प्योर इंजन है किसान भाइयों, ये कहीं भी भारत में नहीं बनाया जाता, बाहर का इसमें इंजन दिया गया है। और इसका अगर आप देखेंगे फ्रंट में ही आप ओपन करते ही आपको दिखेगा यहाँ पे ड्राई टाइप का डुअल एलिमेंट वाला एयर फिल्टर यहाँ पे दिया गया है किसान भाइयों। और इसका इंजन देखिए बिल्कुल डिफरेंट टाइप का यहाँ पे इंजन आपको देखने को मिलेगा, जो कि अपने सेगमेंट में इस टाइप का इंजन किसी भी अन्य ट्रैक्टर में आपको देखने को नहीं मिलता। इसके अलावा किसान भाइयों फ्रंट में ये आपको एमरॉन का बैटरी देखने को मिल जाता है। उसके पीछे आप देखेंगे तो इसकी जो रेडिएटर है वो भी काफ़ी बड़ी आपको देखने को मिलने वाली है। और इसके फ्रंट में आपको एक प्रोटेक्ट जाली भी देखने को मिलने वाली है। ये जो जाली है किसान भाइयों, जब भी आप ट्रैक्टर को उपयोग में लेते हैं या कि थ्रेसर वगैरह पे या ऐसा पैरा या धूल डस्ट वाले एरिया पे लेकर जाते हैं तो ये जाली जो है रेडिएटर में डस्ट जमा होने से पहले प्रोटेक्ट कर देता है, रोक देता है, जिसकी वजह से किसान भाइयों आपका रेडिएटर बेहतर तरीके से काम करता है और इंजन की कूलिंग क्षमता को बनाए रखता है। इसके अलावा किसान भाइयों ये आप देखिए इसका जो साइलेंसर है किसान भाइयों वो भी आपको बिल्कुल भी डिफरेंट तरीके का देखने को मिलेगा, जिसका राड जो है किसान भाइयों वो पूरा नीचे की तरफ आता है, जो कि यहाँ पे दिया गया है। ऐसा किसान भाइयों अभी तक आपने देखा होगा कि इसमें कहीं भी आपको फिल्टर के लिए मैं आपको दिखाता हूँ, कहीं भी आपको फ्रंट से देखिए, कहीं भी आपको ना साइलेंसर इसमें नजर आएगा, ना ही आपको एयर फिल्टर ऑयल वाला या ऐसा कुछ भी कहीं से बाहर नहीं दिखेगा। प्योर आपको विजिबिलिटी जो है वहाँ बैठने के बाद मैं दिखाऊंगा भी आपको, सामने से एकदम खुला खुला सा दिखेगा, जिसमें ट्रैक्टर चलाने का अनुभव आपका और भी ज़्यादा बढ़िया होने वाला है इस ट्रैक्टर के साथ। इसके अलावा किसान भाइयों लुक में तो काफ़ी बढ़िया भी है। और इसका जो आप देखेंगे यहाँ पे आपको सभी जगह एलईडी दिया गया है किसान भाइयों। मैं पीछे की ओर भी लेकर चलूँ तो यहाँ पे सभी जगह आपको एलईडी लाइट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। कंपनी के द्वारा आपको यहाँ पे सर्च लाइट भी दिया गया है और इसका जो फ्यूल टैंक है किसान भाइयों वो आपको पीछे की ओर देखने को मिल जाता है। और इसके साथ ही बता दूं, इस ट्रैक्टर में किसान भाइयों आपको ये जो पीटीओ आप देख रहे हैं इसमें फॉरवर्ड पीटीओ और रिवर्स पीटीओ दोनों के ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। 1450 लिफ्ट कैपेसिटी आपको इस ट्रैक्टर में देखने को मिलेगी और इसका रियल एक्सर आप देख सकते हैं किसान भाइयों, अच्छी खासी हेवी ड्यूटी में इसे रियर एक्सर को भी इस ट्रैक्टर के साथ दिया गया है। इसके अलावा किसान भाइयों एडीडीसी सेंसर यहाँ पे आपको मिल जाएगा किसान भाइयों। साथ ही इसका परफॉर्मेंस इस ट्रैक्टर में आप बेहतर तरीके से ले सकते हैं। अगर आप कल्टीवेटर रोटावेटर इसमें आप चलाना चाहते हैं तो बेशक आप चला सकते हैं, क्योंकि ये जो ट्रैक्टर है किसान भाइयों 2100 रेटेड आरपीएम पे ये पूरा पूरा आपका 48 एचपी का पावर निकाल के दे देगा और ये चार सिलेंडर के साथ इस ट्रैक्टर का इंजन को दिया गया है। इसके अलावा किसान भाई इसमें हाइड्रोलिक भी आपको जैसे मैं बताया कि 1450 लिफ्ट कैपेसिटी इसमें दी गई हाइड्रोलिक में, तो यहाँ पे आपको डबल फिल्टर देखने को मिल जाता है। एक यहाँ पे आप देख सकते हैं और एक ऊपर यहाँ पे भी दिखा, यहाँ ऊपर में भी दिया गया है। 48 एचपी का पावर निकालने के साथ ही इसमें किसान भाइयों तीन हज़ार चौवन सीसी का इंजन दिया गया है, जो कि cool and cool dry type का एयर फिल्टर इसमें देखने को मिल जाता है। और किसान भाइयों 48 एचपी के साथ इकचालीस दशमलव दो एचपी का पीटीओ पावर भी ये ट्रैक्टर आपको निकाल के देने वाला है। इसके अलावा किसान भाइयों आपको मैं इसका और भी फीचर्स दिखाते चलता हूँ, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें आपको शटल शिफ्टर देखने को मिल जाता है, जो बिना क्लच दबाए आपको यहाँ पे ट्रैक्टर को आगे पीछे करने में ये मदद करेगा किसान भाइयों, जिससे कि कंफर्ट और साथ ही काम करने की गति को इस शटल शिफ्टर के माध्यम से आप बढ़ा सकते हैं और मल्टीपल टाइप का आप यूज़ इस ट्रैक्टर में भी ले सकते हैं। इसके अलावा किसान भाइयों यहाँ पे आपको ट्रैक्टर में पहली बार सीट बेल्ट की भी फीचर्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। इसका जो सीट है किसान भाइयों वो काफ़ी ऊपर तक है, जिससे कि पीठ में भी आराम मिलता है, जिसकी वजह से आप लंबे समय तक काम में ले सकते हैं। साथ ही किसान भाइयों अगर मैं ऊपर आपको लेकर आऊँ तो यहाँ पे देख सकते हैं हाई लो का गियर यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाला है। और यहीं साइड में अगर आप देखेंगे तो इसमें चार गियर मिल जाता है, यानी कि आठ फॉरवर्ड और आठ रिवर्स गियर मतलब इस ट्रैक्टर में आपको देखने को मिलने वाला है। सोलह गियर का है ये कंबाइन आपको गियर बॉक्स देखने को मिलेगा। और किसान भाई उसके पीछे मैं आपको दिखाऊं तो पहली बार इंडस्ट्री में ये आपको जो स्विच देख रहे हैं ये पीटीओ का स्विच है किसान भाइयों। बस आपने घुमाया है मतलब कि ये पीटीओ ऑन हो गया, ऑफ करना है बस इसे दबा दीजिए, ये अपने आप ऑफ कर देगा। पहली बार आपको कोई भी लीवर नहीं देखने को मिलता। यहाँ पे एक स्विच दिया गया है जो कि पीटीओ में ट्रैक्टर इंडस्ट्री में पहली बार ही आपको देखने को मिलेगा। उसी के सामने आप देखेंगे किसान भाइयों तो मोबाइल चार्जिंग पॉइंट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, पीसीडीसी के लीवर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। और इसका जो प्लेटफॉर्म है किसान भाइयों वो एकदम फ्लैट दिया गया है, जिसकी वजह से चढ़ना उतरना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। जैसे कि मैंने पहले बताया किसान भाइयों, ना इसमें आपको साइलेंसर देखने को मिलता है ऊपर की ओर, ना ही कोई ये आपका ऑयल वाला एयर फिल्टर देखने को मिलता है, जिसकी वजह से आपको ट्रैक्टर चारों तरफ से एकदम खुला हुआ दिखेगा और काम करने का अनुभव आपका और भी बेहतर हो जाएगा। इसके अलावा किसान भाइयों yanmar में यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है डिजी डिजिटल प्लस एनालॉग दोनों आपको सिस्टम यहाँ पे देखने को मिल जाता है कंबाइन सा किसान भाइयों, जिसमें सिर्फ एनालॉग में आपको आरपीएम यहाँ पे दिखाएगा और सारा कुछ किसान भाइयों आपको लाइटिंग के द्वारा, इंडिकेट के द्वारा आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देखने को मिलने वाली है। इसका स्टीयरिंग भी किसान भाइयों आपको डुअल कलर के साथ आता है, जिसमें कि yanmar का लोगो आपको सेंटर में देखने को मिल जाता है और स्टीयरिंग के नीचे आपको ग्रिप देखने को मिल जाती है। और किसान भाइयों ये जो है हार्ड प्लस सॉफ्ट मटेरियल दोनों का कंबाइन इसमें दिया गया है। इसके अलावा किसान भाइयों इसमें ऑयल इमर्स्ड ब्रेक देखने को मिल जाता है, जो कि मल्टीपल डिस्क ब्रेक यहाँ पे दिया गया है, जो ऑटो एडजस्ट भी होगा और ब्रेक लगाने की इसकी क्षमता जो है वो भी काफ़ी बेहतर इस ट्रैक्टर के साथ देखने को आपको मिलने वाली है। साथ ही किसान भाइयों एक और एक्स्ट्रा फीचर जो कि आपको इस ट्रैक्टर में देखने को मिलेगा, चलिए वो आपको मैं प्रैक्टिकल दिखाता हूँ। किसान भाइयों ये देख सकते हैं, पहले तो इसका आप साउंड देखिए, बहुत ही शानदार साउंड इसमें आपको सुनने को मिलेगा। इसके अलावा आपको मैं कटिंग दिखा देता हूँ किसान भाइयों, छोटी जगह में ये मुड़ जाता है किसान भाइयों, बहुत शानदार इसका कटिंग दिया गया है इस ट्रैक्टर में। और इसके अलावा किसान भाइयों जो मैं फीचर्स की बात कर रहा था वो आप देखिए, ये आप देखिए किसान भाइयों, जैसे मैंने चाबी बंद किया ये ट्रैक्टर बंद हो जाएगा। ऐसा बहुत ही कम ट्रैक्टर में आपको देखने को मिलता है कि चाबी से ही ऑन हो और चाबी से बंद हो, हमेशा किल स्विच खींचना पड़ता है लीवर को तभी ये बंद होता है। वो फीचर्स आपको इस ट्रैक्टर में देखने को नहीं मिलेगा। बहुत शानदार फीचर जो कि चाबी से ऑन होगा और चाबी से ही बंद हो जाने वाला है, ये फीचर्स आपको इस ट्रैक्टर के साथ देखने को मिलने वाला है। साथ ही किसान भाइयों यहाँ पे और डिफरेंट चीज़ें मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ देख सकते हैं हज़ार लाइट का ऑप्शन दिया गया है। साथ ही यहाँ पे हॉर्न के स्विच यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे, लाइट के स्विचेस आपको देखने को मिल जाते हैं किसान भाइयों। और इसका जो लुक है किसान भाइयों वो तो ten of the ten marks मैं इसमें दूंगा लुक के मामले में। और फ्रंट आप देख सकते हैं किसान भाइयों, जो एयर वेंट दिया गया है वो यहाँ पे भी टॉप में भी दिया गया है, फ्रंट में भी दिया गया है, साइड में भी दिया गया है, मतलब चारों तरफ से इंजन में हवा जो है वो इस ट्रैक्टर में पहुंचने वाली है। इसके अलावा किसान भाइयों मैं साइड से अगर दिखाऊं तो यहाँ पे भी आपको कुशनिंग देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से जो आपके साथ सफ़र करेंगे या जो साइड में बैठेंगे किसान भाइयों वो भी को उसको भी ध्यान में रखते हुए उसके लिए भी कंफर्ट के लिए यहाँ पे सीटिंग दी गई है। किसान भाइयों इस ट्रैक्टर में आपको तेरह छः अट्ठाईस का रियर टायर और फ्रंट टायर फोर व्हील में आपको आठ अट्ठारह का देखने को मिलने वाला है। कुछ इस तरीके का लुक आपको ट्रैक्टर में देखने को मिलेगा किसान भाइयों, जो कि अपने किस अपने सेगमेंट में सबसे बेहतर लुक जो है वो अड़तालीस एच पी के इंजन के साथ मिलने वाला है yanmar का, जो कि जापान का पूरा इंपोर्ट किया गया है किसान भाइयों। और इसमें साइड में आपको एक एक्स्ट्रा बॉक्स, टूल बॉक्स जिसे आप बोल सकते हैं, वो आपको देखने को मिल जाएगा, जिसमें आप कुछ सामान वगैरह कैरी कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं किसान भाइयों, नट बोल्ट वगैरह भी इसमें रखे हुए हैं, वो आप इसके साथ कैरी कर सकते हैं। और इसकी जो प्राइसिंग है किसान भाइयों वो इस ट्रैक्टर की साढ़े दस लाख रुपए प्राइसिंग रखी गई है। और ये अलग अलग क्षेत्र में इसकी प्राइसिंग कम या ज़्यादा हो सकती है किसान भाइयों। आप इस ट्रैक्टर को नज़दीकी सोलिस के शोरूम पे जाके आप इसे टेस्ट ड्राइव या इसे परचेस कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।